असलाम अलेकूम गाइज, वेलकम बेक टो मैं चैनल, कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ, सब खेरियत से होंगे आज की हमारी रेसिपी है कोकोनेट बिस्किट, बिल्कुल बेकरी की तरह बनेंगे, तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं कोकोनेट बिस्किट बनाने के लिए हमें इन सब चीजों की ज़रुवत पड़ेगी, जिसमें सबसे पहले है कोकोनेट पाउडर, एक कप, तीन अंडे की सफेदिया, चीनी पोना कप लेंगे, रेड फूट कलर लेंगे तकरीबन एक चुटकी, सबसे पहले एक बाउल में हम ले लेंगे एंडे की सफेदिया, उसमें शामिल करेंगे चीनी और अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चीनी मिक्स हो जाए, फिर उसमें डालेंगे कोकनट पाउडर, अब फूट कलर शामिल करेंगे अब एक पैन लेंगे उसे थोड़ा सा गरम करेंगे, गरम होने के बाद इसमें सारा मिक्स्टर डाल देंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे कोक करेंगे, यह देखिए, मिक्स्टर ने पैन की साइट्स छोड़ दी है, इससे ज्यादा इसको कुक नहीं करना वना कोकनट जल जाएगा, अब इसको निकाल लेंगे और धंडा होने देंगे, अब जब तक यह ठंडा होता है, हम अपना पैन प्री हीट कर लेते हैं, अब हम एक पतीला लेंगे, उसमें नमक बिछा देंगे, और कोई स्याभी जाली का स्टेंड या कोई स्टील की प्लेट या कोई भी बटन रख देंगे, अब इसे कवर करके पांच मिनट तक प्री हीट करेंगे, लो फ्लेम पे, मैंने एक बेकिंग ट्रे को ओईल से ग्रीस कर लिया है, उपर बटर पेपर भी चालिया है, लेकिन बटर पेपर के उपर ओईल नहीं लगाया, मिक्स्टे ठंडा हो जाए, तो उसके चोटे-चोटे बोल्स बनाके हम ट्रे पे रखते जाएंगे, ये देखिए, अब हमारे बिस्किट्स बेक होने के लिए बिल्कुल रेडी हैं, तो चलिए इनको बेक करते हैं, तकरीबन आदे घंटे के लिए, आदा घंटा हो गया है, और हमारे बिस्किट्स बहुत ही मज़ेदार, क्रिस्पी, उपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बने हैं, इसे जरूर ट्राइ कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में पीड़ बेक जरूर दीजिएगा कि ये रेसिपी कैसी लगी, मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा, ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे, मिलेंगे इन्शालला नेक्ट वीडियो के साथ जल्द ही तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अलाहाफेश